हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम लोग टॉयज़ के साथ खेलेंगे। So Many Toys. क्या टॉपिक है? So Many Toys. चलो तो बहुत अच्छे अच्छे टॉयज़ मिलने वाले हैं आज और उनके साथ काउंटिंग करेंगे, उनको खेलेंगे। ये है Chapter 13 क्लास फर्स्ट का मैथमेटिक्स। चलो पहले हम रीड कर लेते हैं कि इसमें क्या लिखा है। Look at the picture and find the number of different toys. हमें पिक्चर्स को देखना है और फाइंड करना है कौन से नंबर, कौन जो टॉयज हैं वो कितने नंबर्स के हैं। पहले इन्होंने लिखा है एलिफेंट। देखिए एलिफेंट की पिक्चर भी बनी है, तो हमें फाइंड करना है एलिफेंट कितने हैं। चलो भाई काउंट कर लेते हैं, काउंटिंग तो हमें आती है। 1 2 3 4। ओके, एलिफेंट कितने हैं? 4। कार, कार है 1, ओनली 1। रेड कलर की कार भी बोला है, ये वाली कार नहीं बोला है। चलो तो ओनली 1 कर देते हैं। Teddy bear 1 2 3। Dolls 1 2 3 4 5। Dolls हैं 5। चलिए अब हमें कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, उन्हें हम लोग करते हैं। एलिफेंट कितने थे? 4। Car 1, teddy bear, teddy bear 3 and dolls 5। चलिए अब हम लोग कुछ क्वेश्चन करते हैं। Complete the following sentence by using more than, less than, equal to. मैं आपको बता दूं बेटा, कंप्लीट करना है हमें ये जो सेंटेंस लिखे हैं किससे, more than, less than, equal to. तो मोर देन का मतलब क्या होता है? ज़्यादा। मोर देन का मीन्स क्या होता है? ज़्यादा। जब आपके पास 3 चॉकलेट हो और आपके फ्रेंड के पास 2 हो तो आपके पास ज़्यादा हुई ना। तो जैसे मान लीजिए आपका नाम है अर्जित, आपके फ्रेंड का नाम है ऋषभ, तो हम बोलेंगे Arjit more than chocolate than Rishabh. तो ये हो जाता है मोर देन। आप जिसके पास ज़्यादा होता है उससे हम लगाते हैं मोर देन। लेस देन होता है बेटा कम। अगर आपके पास चॉकलेट, जैसे मान लीजिए ऋषभ के पास चॉकलेट कम थी तो हम बोलेंगे Rishabh less than chocolate than Arjit. अब ये इक्वल टू क्या होता है? बराबर। ये होता है इक्वल टू बराबर। आपके पास भी 3 चॉकलेट है और आपके फ्रेंड के पास भी 3 चॉकलेट है, तो हो गया इक्वल, बराबर। किसी के पास कम या ज़्यादा नहीं है तो बोलते हैं इक्वल टू।
पहला सेंटेंस है the number of dolls is the number of cars. Cars से क्या है, जो डॉल्स है वो क्या है, डॉल्स फाइव है, कार वन है, तो ऑब्वियसली डॉल क्या है, मोर देन। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे मोर देन। सेकंड है the number of elephant is the number of dolls. तो एलिफेंट कितने हैं, फोर, और डॉल्स कितने हैं, फाइव। तो फिर क्या है ये, लेस देन। एलिफेंट कम है ना, क्योंकि एलिफेंट फोर है, डॉल्स फाइव है, तो एलिफेंट कम है, तो हम लिखेंगे less than. The number of teddy bear is the number of elephant. तो टेडी बियर कितने हैं, थ्री, एलिफेंट कितने हैं, फोर, तो एलिफेंट ज़्यादा है, तो हम लिखेंगे टेडी बियर लेस देन है एलिफेंट से। The number of cars is the number of teddy bear. तो कार्स कितनी है, वन, टेडी बियर कितने हैं, थ्री, तो फिर लेस देन। चलिए कलरफुल फ्लावर्स, देखिए हमें एक कलरफुल फ्लावर्स दिए हैं कुछ, चलिए हम इनको देखते हैं। Name the colourful flowers which you see mostly in a garden. आपसे पूछा है ऐसे किसी कलरफुल फ्लावर का नेम बताइए जो आपको ज़्यादातर गार्डन में मिलता है। तो गार्डन में आप लोगों को बेटा रेड कलर के फ्लावर ज़्यादा मिलते हैं, और रेड कलर के फ्लावर ज़्यादा होते हैं तो रेड कलर का फ्लावर कौन सा होता है, रोज़। और वो किस कलर का होता है, रेड कलर का। तो हमें कलर्स का नेम पूछा है तो हम लिख सकते रेड। और कौन सा फ्लावर, तो वो होता है रोज़। और ज़्यादातर और भी जो फ्लावर्स होते हैं बेटा वो रेड कलर के ज़्यादा होते हैं। चलिए अब हम करते हैं नेक्स्ट अपनी exercise start. Look at the picture of colourful flowers and write the number of flowers. Okay, हमें एक पिक्चर्स दी गई है, हमें उसको देखना है और फिर उसको लिखना है आगे। चलो तो वही लिख लेते हैं कैसे करना है। ये पिक्चर्स है, ये वाली फ्लावर्स, ये देख सकते हैं आप लोग, ये वाली पिक्चर्स है। ओके चलिए अब इसमें बोला है ब्लू फ्लावर्स, तो ब्लू फ्लावर्स कितने हैं काउंट कर लेते हैं। One two three four five. Orange flower कितने हैं, ऑरेंज, ऑरेंज फ्लावर कहाँ है, ओके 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 नीचे भी है, काफ़ी बड़ी पिक्चर। ओके तो हम वन टू थ्री फोर, मैं थोड़ा सा ना छोटा कर लेती हूँ, इससे आपको ना एक ही पिक्चर में आप लोगों को क्लियरली दिख जाए। आई थिंक सो अब क्लियरली दिखेगा। हाँ अब ठीक।
ब्लू फ्लावर कितने थे? One two three four five, five. Orange one two three four, four. Red one two three four five six seven eight nine. Purple one two three four five six. Name the colour of flower which are least in number. अब इसमें पूछा है उस फ्लावर का कलर बताइए जो विच लीस्ट, लीस्ट में होता है बहुत कम है, तो सबसे कम कौन सा कलर है? ऑरेंज। देखिए ये फाइव है, नाइन है, सिक्स है, तो फोर सबसे कम है, तो वो कौन से कलर का फ्लावर है? ऑरेंज। तो इसमें आंसर आएगा ऑरेंज। एंड सेकंड है name the colour of the flower which are most in number. तो मोस्ट कौन सा है? रेड। ओके, ट्रू और फॉल्स है अब नेक्स्ट, तो चलो ट्रू फॉल्स करते हैं। नंबर ऑफ रेड फ्लावर, जो बोले नंबर है जो रेड फ्लावर का is more than the blue flowers, right? True है या फॉल्स है? देखो बेटा, जो रेड फ्लावर है ना वो नाइन है और जो ब्लू फ्लावर है वो फाइव है, तो नाइन और फाइव, तो नाइन तो मोर देन है ना, और यही इन्होंने लिखा है red flower is more than, तो इसका मतलब ये क्या है? ट्रू। सेकंड है the number of orange flower is less than the purple flower. Okay, orange flower बोला है, ऑरेंज है फोर, पर्पल है सिक्स, और क्या बोला है? लेस देन, फोर है लेस देन। ओके, सही बोला है इन्होंने। Orange flower is less than the purple flower. Okay, true. चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट पजल। ये इसमें कुछ पजल दी है, हम पजल सॉल्व करेंगे। पजल सॉल्व करने तो बहुत इंटरेस्टिंग गेम है। चलिए अब हम लोग कुछ थोड़ी सी पजल सॉल्व करते हैं, उसके बाद हम पजल में क्या है चलो भाई आगे देखते हैं। इन्होंने बोला है Gopal arranged number cards in below image and Anya hide them with balls as soon, can you recognise the number. बोले हैं इन्होंने नंबर्स लिखे हैं, अरेंज किए हैं, जिस तरह से लिखी मैंने टू। हाँ, अब मैं इसके ऊपर इस तरह से एक बाल रख दूं, कटोरी, इसको ढक दूं और फिर पूछूं कि चलो बताओ ये पूरा नंबर क्या होगा। तो इस तरह से ये लोग क्या कर रहे हैं, इस नंबर को रिकॉग्नाइज, मतलब गेम खेल रहे हैं। एक मान लीजिए गेम है इमेजेस का, तो इस तरह से हाइड कर दिया है आधे नंबर को, तो आपको फाइंड करना है तो पूरा नंबर क्या होगा। चलो तो हम लोग नंबर को फाइंड करते हैं। जैसे मैं ये फर्स्ट वाला है तो मुझे लग रहा है I think ये टू है।
ये क्या है? टू। ये देखिए इस तरह से हो जाएगा टू। ये क्या है? मुझे लग रहा है ये थ्री, ये एट, एट, ये नाइन, ये जीरो एंड ये फाइव और ये फोर। इस तरह से ये पजल सॉल्व करनी है, इस तरह से नंबर कर लिखने। चलो अब हम आगे चलते हैं। आपको भी अगर ये गेम खेलना है तो इस तरह से आपको हाइड करके खेल सकते हैं। अब नेक्स्ट है count the number of locks, is it three और फोर लॉक्स। अच्छा, ये कुछ लॉक्स रखे हैं और ये जो इधर गर्ल है वो बोल रही है थ्री है, जो इधर बॉयज है बोल रहा है फोर लॉक्स है। चलो हम काउंट कर लेते हैं और इनकी लड़ाई झगड़ा खत्म करते हैं। One two three four. Okay, कौन राइट है? ये बॉय राइट है, ये कलर गर्ल रॉन्ग है क्योंकि ये फोर लॉक्स है। चलो नेक्स्ट करते हैं। This is how Zarina set the glass, help her extending the okay, ये एक सेट दिया है ग्लास का, हमें इसे कंप्लीट करना है। देखिए आपको सबसे पहले क्या दिखेगा, इसमें है कि वन ग्लास, फिर नीचे आए टू, नीचे कौन से ग्लास आए टू, इसमें टू एंड then इसमें थ्री। तो अब कौन से ग्लास आएंगे? फोर। कौन से ग्लास आएंगे? फोर। इस तरह से इसमें आएंगे फोर। फिर आगे इसी के ऊपर ये ग्लास इस तरह से चलते जाएंगे एंड then इस तरह से ये बनेगा और ये बंद हो जाएगा, पूरा कंप्लीट हो जाएगा। आगे आएंगे फिर फाइव ग्लास, ये फाइव ग्लास के बाद ऊपर हो गए फोर ग्लास, ये इस तरह से हो जाएगा। चलो अब है find the number from one to ten. ये आपको नंबर्स फाइंड करने हैं, आप लोग इजीली कर सकते हैं। पहले है वन टू टेन ही करना है। जैसे इन्होंने एग्जांपल दिया है ओ एन ई, तो हो गया वन। अब हमें देखना है टी डब्ल्यू ओ टू, तो टी कहाँ है? सबसे पहले टी देखेंगे, ये टी टी, लेकिन उनके पास डब्ल्यू नहीं है, तो ये रहा T W O two three.
T H R double E three, ये रहा थ्री। आपको स्पेलिंग याद है तो बहुत आसानी से ढूंढ सकते हैं। फोर, फोर एफ एफ ढूंढिए, एफ ओ यू आर, ये रहा four. Five F I V E five, S I X six seven, S E V E N seven, eight E I G H T eight, N I N E nine और टी ई एन टेन। हो गया कंप्लीट। ये कंप्लीट हो गए। अब हम लोग चलते हैं next. Find the number from 1 to 5 in the given wall so that the sum on both sides is equal. हमें इस तरह से नंबर्स को लिखना है कि जिनका सम्स इक्वल हो। अब मैं इसके आगे का ना नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, क्योंकि अभी से फिर यहाँ पे ना काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा। Okay, bye bye, good night.